Good morning guys, welcome to Vidya 24। So guys, आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं class 11 biology का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, biology का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, जैव विविधता में सम्मिलित है। जैव विविधता में सम्मिलित है। सबसे पहले तो हम लोग बात कर लेते हैं कि इस चैप्टर का नाम क्या है, जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी। अब बायोडाइवर्सिटी जो है इनकी खोजकर्ता कौन है? तो 1985 में, 1985 में जे एस रेशन नाम का एक वैज्ञानिक ने किसकी खोज किया था? बायोडाइवर्सिटी की खोज की थी। ठीक है, अब पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि जैव विविधता में सम्मिलित है, जैव विविधता में क्या सम्मिलित है? जमीनीय जिसको बोलेंगे टेरेस्टेरियल, जलीय यानी कि इक्वेटिक, या फिर पारिस्थितिक तंत्र यानी इकोसिस्टम, या फिर इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। अगर देखा जाए तो टेरेस्टेरियल यानी कि पहाड़ी एरिया में भी जैव विविधता पाया जाता है, जीवों में भिन्नता पाया जाता है। जलीय क्षेत्र में भी अगर देखा जाए तो जीवों में भिन्नता पाया जाता है। और अगर हम अपने ही एरिया में, पारिस्थितिक वाला एरिया में, इकोसिस्टम में अगर देखते हैं, ठीक है ना, तो यहाँ भी विभिन्न प्रकार की जीव जो है पाए जाते हैं। तो इसीलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो होगा इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? तो उभयचर की संख्या ज़्यादा होता है। उभयचर की संख्या कहाँ पर ज़्यादा होता है? तो देख लेते हैं इसका ऑप्शन, पूर्वी घाट में, पश्चिमी घाट में, मैदानी क्षेत्र में, या फिर रेगिस्तानी क्षेत्र में। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी घाट में। एक्चुअल में अगर देखा जाए उभयचर किसको बोला जाता है? उभयचर, तो उभयचर ऐसे प्राणी, ऐसे जंतु को बोलेंगे जो थल और जल यानी कि ज़मीन और पानी दोनों में रहने की कैपेसिटी रखता हूँ। ठीक है, और अगर हम देखेंगे पश्चिमी घाट की ओर तो यहाँ पर अधिकतर सूटेबल जगह जो है वो जल और थल दोनों है। इसीलिए अनुकूल परिस्थिति, अनुकूल जगह को देखते हुए यहाँ पर जो है वो उभयचरियों की संख्या सबसे ज़्यादा है कंपेयर टू पूर्वी रेगिस्तान, पूर्वी घाट, मैदानी क्षेत्र और रेगिस्तान क्षेत्र के कंपेयर में। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? तो पारिस्थितिकी विविधता जो इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है में कौन सम्मिलित है? पारिस्थितिकी विविधता जो है इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी में कौन सम्मिलित है? अल्फा विविधता, बीटा विविधता, गामा विविधता, या फिर इनमें से सभी। तो थ्री का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। और आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि एक्चुअल में अल्फा, बीटा और गामा विविधता होता क्या चीज़ है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक्चुअल में अगर देखा जाए तो ये पारिस्थितिकी का पार्ट है। पारिस्थितिकी का पार्ट क्या है? अल्फा, बीटा और गामा। लेकिन अल्फा, बीटा और गामा में क्या क्या आता है, ठीक है, आप लोग को कमेंट में करना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है?
क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है कि भूमंडल में सबसे बड़ा जैव विविधता वाला क्षेत्र, भूमंडल मतलब कि हमारे इस ज़मीन में सबसे बड़ा जैव विविधता वाला क्षेत्र कौन सा है? अमेजन का वर्षावन, भारत का पश्चिमी घाट, म्यांमार का जंगल या फिर अफ्रीका का जंगल। तो हम लोग जानते हैं अमेजन जो है वो सबसे बड़ा और घना जंगल है, इसीलिए यहाँ पर जैव विविधता का क्षेत्र सबसे ज़्यादा है। अगर देखा जाए तो अभी तक 45% प्रजातियों की खोज नहीं हो चुका है और अगर देखा जाए तो 55% प्रजातियों की खोज हो चुका है। तो इसीलिए बोला जाता है कि अमेजन के वर्षा वन में अभी भी ऐसे ऐसे रहस्यमय जो है जंतु पाए जाते हैं जो कि अभी तक कोई भी उनका खोज नहीं कर किया हुआ है। अभी भी वो जो है वो गुप्त में जिसको बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए यहाँ पर अमेजन के जो वर्षा वन में है सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाया जाता है, सबसे ज़्यादा जंतुओं में भिन्नता पाया जाता है। कहाँ पर? अमेजन के वर्षा वन में। आप लोग को कमेंट में कमेंट करना है कि अमेजन का वर्षा वन जो है वो कौन-कौन से देश से अटैच्ड है और कौन-कौन से देश में ये फैला हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, विश्व में कितने हॉट स्पॉट क्षेत्र है? अगर देखा जाए, अगर पूरे विश्व का देखा जाए कितने हॉट स्पॉट क्षेत्र है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा? थर्टी फोर। थर्टी फोर जो है वो हॉट स्पॉट क्षेत्र है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? तो भारतवर्ष में पशु विहारों की संख्या क्या है? तो भारतवर्ष में, पूरे भारत में पशु विहारों की संख्या अगर देखा जाए तो 448, मतलब कि ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं पशु विहार क्या होता है। तो यहाँ पर पशुओं को संरक्षित रखा जाता है और उसके वंशजों को रिप्रोडक्शन प्रोसेस के जरिए क्या किया जाता है, इंक्रीज किया जाता है। तो हमारे भारत में इनकी संख्या क्या है, 448। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, निम्नलिखित में कौन विदेशी प्रजाति है? विदेशी प्रजाति किसको बोलेंगे? वैसा प्रजाति जो हमारे देश का ना हो। ठीक है, पार्थोनियम क्या है, लेंटाना, जलकुंभी या फिर इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑल। ये तीनों का तीनों जो है हमारे विदेश का प्रजाति, हमारे देश का प्रजाति नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट क्या है कि आम जिसको मैंगो बोलते हैं, जो कि सबसे प्यारा और फलों का राजा है, कि लगभग कितनी प्रजातियां हमारे इस भारतवर्ष में पाया जाता है। ठीक है, नॉर्मल भाषा से अगर देखा जाए तो आम की कितनी प्रजाति हमारे भारतवर्ष में पाया जाता है? पच्चीस, दो सौ, पाँच सौ पचास या फिर एक सौ से ज़्यादा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक सौ से भी ज़्यादा प्रजाति हमारे इस भारतवर्ष में आम का प्रजाति पाया जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, तो रेड डाटा बुक ठीक है ना, रेड डाटा बुक जो है में सम्मिलित है। रेड डाटा बुक में क्या सम्मिलित होता है? तो दुर्लभ पौधे की सूची, गायब हो रहे पौधों की सूची, विलुप्त हो रहे पौधों की सूची या फिर इनमें से सभी सूची सम्मिलित होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। रेड डाटा बुक में दुर्लभ पौधों की सूची, गायब हो रहे पौधों की सूची और विलुप्त हो रहे पौधों की सूची, ये सब डेटा उसमें स्टोर होता है। यहाँ तक कि पौधे के साथ साथ जंतु जो एनिमल होता है उन लोगों का सूची भी रेड डाटा बुक में क्या होता है, स्टोर करके रखा जाता है। ठीक है, इससे फ़ायदा क्या है? इससे फ़ायदा ये होता है कि जिसकी नंबर, जिस वंशज का नंबर डिक्रीज़ हो रहा है उसको संरक्षित करके उसको रिप्रोडक्शन प्रोसेस के ज़रिए उसके वंशज को बढ़ाने में मदद मिलता है। क्योंकि जब तक कि हम लोग को जानकारी नहीं होगा उसका संरक्षण करना मुश्किल होता है। ठीक है ना, तो इसीलिए रेड डाटा बुक में इस डेटा को स्टोर किया जाता है और जानकारी लिया जाता है कि कौन सा ऐसा जानवर या फिर कौन सा ऐसा पौधा का जो वंशज है वो डिक्रीज़ हो रहा है। ठीक है ना, जिसका नंबर डिक्रीज़ हो रहा है उसको संरक्षित किया जाता है और उसके नंबर को इंक्रीज़ किया जाता है, उसके लिए सूटेबल इन्वायरमेंट बनाया जाता है, चाहे वो एक्सेटू हो चाहे वो इन सिटू हो। ठीक है, चलिए, चाहे वो आंतरिक हो चाहे वो बाह्य हो। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन क्या है कि संकटग्रस्त स्पीसीज, वैसा स्पीसीज जो संकट में है, से संबंध में कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? क्या है, कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? ऑप्शन देख लेते हैं। इस श्रेणी में उन जातियों को रखा गया है जिनके विलुप्त होने का भय बना रहा, बना हुआ है, या फिर ये स्पीसीज संकटग्रस्त हो जाती है क्योंकि इनके प्राकृतिक आवास किन्हीं कारणों से बदल जाते हैं, या फिर सी नंबर क्या दिया है, सी नंबर दिया है कि स्पीसीज की संख्या क्रांतिक सीमा से भी कम हो गई है, या फिर डी नंबर इस श्रेणी में सुवेद तथा दुर्लभ दोनों प्रकार के स्पीसीज सम्मिलित हैं। तो नॉर्मली अगर देखा जाए टेन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या है कि इस श्रेणी में सुवेद और दुर्लभ दोनों प्रकार के स्पीसीज सम्मिलित हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आप लोग को क्या करना है, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है, ठीक है, ताकि हमें भी मोटिवेट मिले। Thank you.